Welcome back to Clean News UP चलिए देखते हैं उत्तरप्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को इससे पहले आप न्यूस को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बदाना आप पिल्कुल ना पूरे साथ हमारे फेस्बुक पेस्ट को भी फॉलो करें फेस्बुक पेस्ट कर दें उनिस एयरपोर्ट वाला पहला राजे होगा उत्तरप्रदेश सियम योगी ने बताया आप कितने एयरपोर्ट पर चल रहा है काम मुख्यमंत्री होगी आतितना थे कहा कि वश्च तो हजार तेईस में राम मंदिर का निर्मार कारे पूरा हो चुका होगा और राम लला पर राजमान हो चुके होगे हमें मंदिर निर्मार के साथ ही आयूध्या में एयरपोर्ट को क्रिया शील करने के तयारी करनी चाहिए मुख्यमंत्री गुर्वार को अयुध्य अंतरास्टी एरपोर्ट के लिए नागरे कुध्यान विभाग और भारतिय विमान पत्तन प्रादिकरन के बीच भूमी लीज एग्रिमेंट होने के मौके पर पोल रहे थे मुख्यमंत्री ने कहा कि राजी सरकार पूरी तरह से मदद करेगी ये अर्च्यवस्था को उचाई तक पहुचाने का महत्यपोर्ण माध्यम बनेगा उन्होंने कहा कि वर्तमान में दस नई एयरपोर्ट के लिए कारेवाई चल रही है तीन अंतरास्टिय एयरपोर्ट चालू है अब गंदी नहीं साफ सुत्री दिखेंगी यूपी की रोडवेस बसेस नई व्यवस्था को लेकर परिवहन मंत्री ने जारी किया आतिश प्रदेश के परिवहन राजी मंत्री दयाशंकर सिंग के निरदेश पर रोडवेस बसेस की साफ सफाई की विशेश विवस्था बराई गई है रोडवेस की बसे अबना सिर्फ साफ सुत्री होंगी बलकि उससे फ्रेशनर की खुश्बू भी आएगी उन्होंने गुरवार को आदेश चारी कर दिये मंत्री के निरदेशों के तहट बसों के अंदर जालू लगा कर फर्श चालक के बेन एवम डैशबूर्ट को साफ किया जाएगा और सीर्फ के नीचे से कचरा निकाला जाएगा इसके अलावा बसेस को बाहर की तरफ से गीले कपड़े से साफ किया जाएगा और शीशों की डिटर्जेंट वा हैंड हेल्ड वाइपर से सपाई की जाएगी एड़ेट इंटर स्कूल्स में 7268 रिक्ति पड़ों पर होगी भरती वेरिपिकेशन को लेकर सामने आई तारीख मादमिक शिक्षा के एड़ेट इंटर कॉलिजेज में 7268 रिक्ति पड़ों के सत्यापन के लिए पोर्टल 16 अपरेल से खोला जाएगा वही नई रिक्तियों को दर्ज कराने यानि अधियाचन के लिए पोर्टल अलग से खोला जाएगा इन पड़ों का सत्यापन 25 अपरेल तक किया जा सकेगा पहले सरकार ने शत्-प्रदीशत रिक्ति पड़ों पर भरतियां एक साथ करने का फैसला लिया था लेकिन अब पहले से खाली 7000 से जादा पड़ों पर भरती होगी यादेश मादेमिक शिक्षा सेवा चेन आयोट के प्रभारी सचेव नवल किशोर ने जारी किये हैं यूबी के लेकपालों के लिए खुश्खबरी चार वर्षों का खत्म होगा इंतिजार प्रमोशन के बाद बनेंगे राजस्व निरिक्षा उत्रप्रदेश के लेकपालों के लिए अच्छी खबर है पिछले चार वर्षों से बदोनती की बार चोहरही लेकपालों का इंतिजार खत्म होने वाला है प्रदेश के तक्रीवन 1750 लेकपाल चल्द ही राजस्व निरिक्षक के पतपर प्रमोट होंगे योगी सरकार सौधिनों में 25,000 बेरोजगारों को निजी शेत्र में दिलाएगी काम लगेंगे 90 रोजगार मेले उत्रप्रदेश के योगी आदितना सरकार के दूसरे कारिकाल के पहले सौधिनों में श्रम वा सेवा यूजन विभाग नबे रोजगार मेलों के माध्यम से 25,000 पे रोजगार अभ्यातियों को नेजी शेत्र में नियोजित करेगा मही 600 करियर काउंसलिंग कारिक्रम के माध्यम से 50,000 प्रती भागयों को काउंसलिंग के सुविधा उपलब्द कराई जाएगी सौ दिन की एक्शन प्लान में शामिल उत्रप्रदेश की योगी आदे दिना सरकार बेटियों को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई मुख्यमंत्री करन्या सुमंगला योजना के तहट 22,000 रुपे की साहिता देगी अभी इस योजना में बेटियों के बैदा होने से ल योपी में प्रतिभवान महिला एथलीट्स को पांच लाग रुपे देगी सरकार 75 खेल प्रशिक्षिकों की भरती तैयारी प्रतिपवान महिला एथलेट्स को पांच लाग रुपे की पृत्साहन राशी दी जाएगी यवादा भाजबा के लोग कल्यान संकल पत्र में शामिल था योगी सरकार 2.00 में इसे चलते लागू कर दिया जाएगा खेल भाग ने सौधिन के इउजंटे में इसे शामल किया है इसके लिए 12.50 करोड रुपे का बजट आवंटित किया गया एक लवे क्रीडा कोश नियामा वली के नियामों के अनुसार महिला एथलेट्स का चैन किया जाएगा नई स्पोर्ट्स पॉलिसी 2022 लागू की जाएगी एक एक एकरत रूप से खेल एकोसिस्टम को लागू करने पर जोड दिया जाएगा यूपीमेसी चनाओ 2022 में 27 सीटों पर नौको मदान भाचपा और सपा में मुकाबला उत्रप्रदेश में चनाओ को दोड़ जारी है विधान सबह चनाओ के बाद विधान परिश्ट के छटे सीट पर मदान की तयारी है नहीं है इंडिया के बीच लियर्ज एग्रिमेंट का कारिक्रम संपन्द हुआ रास्टरपती के बाद अब उप रास्टरपती का यूपी दौरा 15 अपरेल को ट्रेन से पहले आयोध्या फिर वारानसी जाएंगे रास्टरपती रामनाद कोविन के बाद अब उप रास्टरपती वैंकेया नाईडू ट्रेन से लखनाउसे आयोध्या फिर वहां से वारानसी जाएंगे रेलवे बोर्ड की ओर से कारिक्रम खुशित होने के बाद रेलवे ने अपनी तयारी शुरू कर दी है उप रास्टरपती के लिए सलून तयार किया जा रहा है इस सलून से उप रास्टरपती अयोध्या जाकर शीराम लला के दर्शन करेंगे ये ट्रेन अयोध्या दो घंटे में सफर पूरा करेंगी इस दोरान वो स्पेशल ट्रेन में लगे सैलून में ही नाश्ता भी करेंगे रेलवे प्रिशासन ने उप्रास्टफती की ट्रेन की यात्रा की तैयारियां शुरू करती हैं यूपी में भीशन गर्मी काक्षाण तक की स्कूल दोपहर बारा बजे तक ही चलेंगे जिसे बारा बजे तक के कर दिये गए हैं। आप्रेल को जारी किये जाएंगे शासन की अनुमती मिलने के बाद परिक्षा नियामक प्राधिकारी कार्याले ने रिजल्ट जारी करने की पूरी तैयारी कर ली है। पोर्ड रखा गया राजसरकार ने 317.85 बाच एकर जमीन इसके लिए खरीद कर लीज पर दी। इसके लिए भाटे विमान पत्तन प्राधिकरन और नागरी कुझ्यान विभाग के बीच लीज एग्रिमेंट पर हस्ताक्षर किये गए। मुख्यमंतरी योगे आदितनाद की मौजूदगी में ये काम संपन हुआ। मदर्सों को लेकर योगी सरकार के नई पहल छात्रों की आदूनिक शिक्षा के लिए बनाएगी मुबाइल है। संग्राम से नानियों की जीवन गाथा पढ़ाई जाएगी। सरकार ने एक बार फिर भूजल संरक्षन की योजनाओ को तेजी से प्रदेश में विस्तार देने की तयारी की है। यूबी मेर राचन की दुकानों की आय बढ़ाने को बनी खास योजना कॉमन सर्विस सेंटर की रूप में विकास होगा। खादे वं रसत विभाग प्रदेश की लगभग असी हजार उचित दर दुकानों को कॉमन सर्विस सेंटर की रूप में विक्सित करेगा। इसका उदेशे उचित दर विक्रेताओं की आमदनी बढ़ाना है। अगले सौदिनों के दौरान इसके कारी योजना को मूर्त रूप देने के साथ विभाग उचित दर विक्रेताओं को इस बाबत प्रशिक्षन भी देगा। इस जन सामाने को सरकार की जनक कल्यान कारी योजनाओं का लाप पाने की सुविधा इस्थानिया इस तर पर मिल सकेगी। इस अबदे में विभाग रास्तिय खादे सुरक्षा आदिनियम के तहट खादे सुरक्षा के लाप से वंचित आश्रहीनों और कच्रा उठाने वाले लोगों को चिन्नित करते हुए उन्हे राशन कार्ड उपलब दिख कर आया जाएगा। वस्थाल लागू कर दी है। के प्रभावी कारी उजना बन चुकी है। महिलाओ वा बच्चियों के साथ होने वाले अपरादों में और कठोर कारेवाई मुक्यमंत्री योग्यात इतनात के प्रात्मिक्ताओं में शामिल है। यही वज़े है कि राजी में अगले सौ दिनों में महिलाओ के विरुद होने वाले अपरादों वा पॉक्सो एक्च के मामले में पुलिसी एक हजार अपरादियों को सजा दिला कर कड़ा संदेश देगी। लखनों में कल से तीन दिन बंद रहेंगी शराब के दुकाने विधान परिशत चुनाओ के अधिकारिया विश्यक प्रकाश के मताबिक आयो毛 के नियमों अनुसार मदान के 45 घंटे पहले ही जिले में शराब की बिक्री पूरी तरह से प्रदिबंदित होगी। कहीं पर भी किसी तरह से शराब की विक्री की इजाज़त नहीं होगी। अब ऑल्लाइन काम होने से समय बचता है। सांती इधर उधर भटकना नहीं पड़ता। 145 सौध्यकिक शेत्रोवाले उत्तपरदेश शौध्यकिक विकास प्रादिकरन के तहर साल 2019-20 में प्रोजेक्ट लगाने के लिए सरकारी कार्यालियों में दोड़भा करने वालों की तादाद 52 प्रतीशत थी। किनरों को लेकर एहम फैसला लेने जा रहा है किनर बोर्ट। नहीं मिल सका और नहीं उन्हीं राज्यमंत्री का। तीन विवादत कृशी कानून वापस लेने के साथी किसानों ने सरकार से कई और मांगे की थी जिन में न्यूनतम समर्थन मूले पर कानून बनाने की मांग भी की गई थी। सियम योगी की सुरक्षा बढ़ाई गई पांच कालिदास मार्ग पर सी आर पी एफ की दो यूनिट तैनाद गोरकनात मंदिर हमले के बाद उठाया गया कदम। गोरकपुर से लकनव तक मुख्यमंत्री की सुरक्षा बढ़ा दी गई पांच कालिदास मार्ग पर सुरक्षा की कमान पुलिस के साथ साथ अब सी आर पी एफ के हाथों में होगी हर आने जाने वाले से पूछताच की जाएगी पूरी जानकारी और तस्दीक के बाद ही किस अब ही जारी है इस वीच गोरकपुर से करीब सौ किलोमीटर की दूरी पर भारत नेपास सीमा के पास से स्थितिक गेस्ट हाउस से फर्जी आई डी और अन्य दस्तावेजों के साथ दो संदिक दे पकड़े गए पुलिस और खूफी आइजनसी दोनों से पूछताच कर रह हैं बताया जा रहा है कि दोनों के पास से वारानसी के नंबर की एक एस यूवी गाड़ी और एर गन भी मिली है माराज गंज के एस पी प्रदीव गुपता ने बताया कि मामले में पूछता चल रही है बतादे कि गुरकनात मंदिर हमले के मामले में भारत नेपास सीमा पर तोर पर अलट जारी किया गया है गरीब बेटी की शादी के लिए अब एक लाख रुपे देगी योगी सरकार अलप संख्याक और पिछड़े वर्ग के लिए भी नए प्रावधान योगी सरकार अब मुख्यमंतरी सामोहिक विवाय योजना में गरीब बेटी के विवाह पर 51,000 रुपे के बजाए एक लाख रुपे खर्च करेगी इश्वेनी के तहर सभी वर्गोर समुदायों के गरीबों की रेखा के नीचे जीवनियापन करने वाले परिवारों के बेटीयों के सामोहिक विवाह आयूजित करवाय जाते हैं समाज कल्यान विभाग ने इस योजना को 100 दिनों के कारी योजना में शामिल कर अनुदान राशी बढ़ाने का प्रस्ताव तयार किया धन्यवार.